कुछ बोलना चाओगे अब लोगों के लिए कंटेंट लेके आ रहा हूं क्योंकि मेरे बहुत सारे यूट्यूब के भाईयों की और मेरी फैमली की डिमांड थी यूट्यूब की की प्लीज इसके अंदर हाइट एड़ेस्मेंट सीट लाओ और उन लोगों को एक्सपोस करो ज उससे भी करवा सकते हैं सिर्फ और सिर्फ 9000 रुपे में 9000 रुपे में यह पूरी एडजस्मेंट आपके हो जाएगी और काम भी एकदम ओरिजनल जैसे जैसे आप वीडियो को आगे देखेंगे आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से मैं कर रहा हूं और क्या मैंने दिम प्लीज इसे लाइक जरूर कीजेगा क्योंकि टेंपरेचर इतना ज्यादा है और यह कंटेंट आपके लिए लेकर आ रहा हूं तो प्लीज एक लाइक तो मैं इस पर डिजब करता हूं और ज्यादा से शेयर कीजेगा ताकि लोग उस कैम से बत सकें जो कि लोग ज्यादा प कुछ खुलनी चालू हो गई है पहले सीट को उपन करते हैं यह सेंसर वाली सीट है तो इसका बहुत ज्यादा द्यान रखना पड़ेगा जो और मार्किट में अभी सीट से अभी लेबल हैं उनके अंदर सेंसर नहीं है तो यह बस इस तरीके से में खुल वाता हूं और दो वायर हैं देखना पड़ेगा थोड़ा मेरे को लगता है कि सीट में भी सेंसर है कि नहीं देखता हूं मैं तो सीट इस तरीके से सीट यहां से खुल चुकी है अब इसको इंस्टॉलेशन करते हैं और आपको दिखाता हूं कि किस तरीके से जैक वाली सीट लगेगी यह कुछ खुलना शुरू हो गई है और इसमें फिटिंग करने वाले हैं उस वाले फ्रेम की और इसका जो एक्जिस्टिंग फ्रेम में इसको निकाल देंगे अभी मैं स्लाइडर चेंज करवाने के लिए इसको खुलवा रहा हूं इसका पूरा कुशन साइलेंसर वगेरा सब क कुछ खुलेगा प्लीज वीडियो को आन तक देखेगा इंफरमेटिव होने वाली है आज तक यूट्यूब पे ऐसा कंटेंट कोई नहीं लेकिया है हर कोई सीट बना के दिखा देता है कि कैसे बनते हैं मगर पूरा प्रोसीजर क्या है वो कोई भी नहीं दिखाता है यह हम सबसे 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 कर सकते हैं से कुछ सीट भार आ गई और सीट नीचे से कुछ इस प्रकार होती है यह इसके वायर वगेरा होते हैं अब इस सीट को करेंगे इसके नीचे का पार्ट और वह वाला पार्ट चेंज होगा जो होना चाहिए आपस वीडियो में बने रही है और इसे अंतर तक देखे पीछे भी सबसे पहले इसका यह वाला कवर रिमूव होगा और फिर यहां से सीट को खोला जाएगा देख सकते हैं आप आपको भी इंस्ट्रोलेशन में इसमें बहुत ज्यादा मदद मिलने वाली प्लीज वीडियो को अंते तक देखेगा यहां पे दो यह अपना बोल्ट दी हुए 14 जो कि पीछे का सीट का रिकलाइनर होता है उसे इस पार्ट से सेपरेट करना पड़ेगा उसके बाद यह असली प्रोसेस शुरू होने वाली है तो बस वीडियो को अंत तक देखते रहें और आपको सही सब समझ में आ जाएगा कि किया किया है मैंने बहुत ज्यादा लोग इसमें लूटते हैं और अठार अठार बीस बीस अजार रुबे मांगते हैं एड़ेस्टेवल सीट बनाने के लेकिन यह कुछ भी नहीं है मात्र नो अजार रुबे में आप इसको अपने घर पर ही कर सकते हैं इस तरीके से सीट का जो है कुशन निकाला जा रहा है यह सीट का कुशन निकल गया है और फ्रेम इससे सेपरेट हो गया है तो जी हां आपको अब तक समझ में आ गया होगा कि हम इसका जो है फ्रेम चेंज करने वाले हैं और फ्रेम चेंज करके जैक वाला फ्रेम इसमें लगाने वाले हैं अर्वन पूजर का जो कि टॉट के लिए मैंने सोचा कि ये वीडियो बना कर डाला जाए मुझे इस हाइट एड्जेस्मेंट सीट की जरूरत नहीं दी बढ़ आप लोगों के लिए में कंटेंट लेके आया हूं कि अब यह निकल गया है बस इसमें से कि यह आपको सीट बैल्ट का जो लॉक होता इसको भी खोलना पड़ेगा यह इसमें से बाहर आ चुका है यह देखे फोम सेपरेट हो गई है अब आपको दिखाते हैं नया फ्रेम के सामने नया फ्रेम आ चुका है जो कि टोयटा का ओरिजिनल प्रोड़क्ट है देख सकते हैं आप साइट से उपर से नीचे से हर जगी जगा से तो इसको इंस्टॉल करने वाले हैं और फिर मैं दिखाता हूं आपको गाड़ी में का देने हैं इस तरीके से लोक इनके भाई मेरे लगा रहे हैं बड़ाई नीट अपग्रेड है इसके अंदर आपको कोई इशू भी नहीं आने वाला और जिनको हाइट अड़्जस्मेंट की जरूरत है उनकी सारी दिक्कते भी इससे जो है खीक हो जाएंगी और वो हाइट अपनी और उस इसाब से घाड़ी को ड्राइब कर सकते अपनी यह सिर्फ लगाने होते हैं आपको स्नैप ओन लॉक दिख रहे होंगे यह जस्त लगाने और आपका जो है गत्ता जो है इस वेक्तम फिट हो जाएका कुशन जो है और नीचे जो है कपड़ा लगाए प्लीज को ना रिमूब करें क्योंकि यह साइलेंसर होता है फोम का आगर यह नहीं होगा तो फोम फुस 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 अवाज करेंगी तो पिटा के औरिजिनल सीट कवर लेने का फायदा है देखो जब जितनी भी बार इनको लूज निकालो लूज फिट कर लो कोई इशू ही नहीं है फोम फिट हो चुगी है कवर फिट करते हो और फिर मैं आपको बस इसमें हैंडल लगाता हूं और मिलता हूं बड़ाई असान अपग्रेड है 15 मिनिट लगें सिर्विस को इंस्टॉल होने में आप देख सकते हैं यह हमारे इमरान भाई है कुछ बोलना चाओगे अब कुछ तो बोल दो यार कि जो है हाइट अब इसे फिट करते हैं और आपको दिखाते हैं तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि यह हाइट अब इंस्टॉल हो चुकी है और मैं इसकी कुछ फंक्शनिंग दिखा देता हूं आपको यह देख एक दो तीन चार पांच छे स साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा अठारा उन्निस बीस इकेस बाइस तेईस चौबिस पच्चिस चपिस 27 28 28 वार यह उठी है और यह देखो सीट कहां पहुंच गई है यही कुछ था बहुत ही अवेटिट था यार बहुत ज़्यादा लोग परेशान हो रहे थे तो इसलिए आपका भाई यह वीडियो आपके लिए लाया है और कुछ इसी तरीके से नीचे भी हो जाती है यह देखो आप सीट कैसे पीछे जा रही है यह पूरी सीट पीछे चली गई है तो फ्रेंस आप देख पा रहे होंगे कि कुछ हाइट एड़ लो चुकी है और लगबख खर्चा इसमें आपका 9000 के आसपास आएगा आप मेरे से भी करवा सकते हैं बाकी वीडियो के अंदर मैंने आपको दिखा भी दिया है कि आप खुद भी कर सकते हैं मुझसे भी करवा सकते कोई प्रॉब्लम नहीं है लगबख साड़े 8000 का फ्रे के लिए जहां तक मुझे लगता है कि पहली बार किसी ने ऐसे किया होगा दिखा कर क्योंकि कर तो बहुत लोग रहे हैं अब एक दो बंदो का नाम लूँगा सकाइकार वाला भी है रमेश नकर में वह भी टाटा की गाडियों के करता रहता है लेकिन किसी को कुछ बताता न यह है यह देखो सीट पूरी नीचे जा चुकी है तो यह कुछ इस तरीके का अरेंजमेंट था जो मैंने किया है और आप लोगों के लिए ही किया है इन्फरमेशन आप तक पहुंच पाए मेरे काफी भाई हैं जिनके और मेरे पास हैं इस चीज के तो उनको मैं जलसे जलस बेज देता हूं और अगर किसी की भी रिक्वार्मेंट हो तो आप मेरे से कॉंटेक्ट कर सकते हैं बहुत यह अच्छा अपग्रेड है उन लोगों के लिए जिनकी हाइट थोड़ी चोटी है और जो है विजिबिलिटी उनको आगे बोनट वगेर नहीं नजर आता वो यो को राम राम